पब्लिक टीवी आपकी आवाद देते हुए कहा इभारते जन्ता पार्टी में प्रतियाशी चेहन की एक प्रक्रिया है और आपस में बातचीत करके केंद्रे चुनाफ समीथी के समुख सभी 80 सीटों को लेकर प्रदेश की चुनाफ समीथी के लोग गए थे जिसके बाद केंद्रे चुनाफ समीथी ने 51 लोग सभी असी सीटों को लेकर प्रदेश की चुनाब समीती के लोग गई थे कि इंद्रिय चुनाब समीती ने क्यामन लोग को पिरतियासी के रूप में घोशित किया है माने प्रधान मंतरी जी के नेत्रुत में हमारा जो एजेंडा है उस एजेंडे के आधार पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि उत्तर प्रदेश की भारतियंता पार्टी सबार जो माने प्रधान मंतरी जी का संकल्प है उसे हम सब लोग मिलकर पूरा करेंगे जहां तक सेस्प्रतियासियों का विशे है विचार विमर्ष आप बातचीत करके बहुत जल्द गठवंदन के साथियों को कौन-कौन सीटे दी जाएंगी और सेस्प्रतियासियों की घुष्णा केंदर चुनाव समीती जल्द से जल्द करेंगे अदिर जी एक सो पिचानुए किसी जारी हो गई है मुस्लिमों की बात हो रही है क्या भागेदारी मिलने ही कि उप्रिशित रूप से समाज के सब बर्गों को भारतियंता पार्टी ने इस चुनावी समर में उतरने के लिए मोधी जी के नेद्वत में अबसर दिया है चुनाव जीतने की सभी दलों की रणनीती है और उस रणनीती में एक प्रत्क्यासी चेन की पिर्क्रिया भी एक महत्पूर्ण भूमी का नहीं भाती है मुरादबा से किते अब ये तो पार्टी को ते करना है केंद्री टीम को ते करना है लेकिन मुटा मुटा आपस में बातचीत बिचार विमर्स का काम पूरा करके विशे किंद्री चुनाव समीती को ते किंद्री पार्लामेंटरी बोड को उसमें निर्ने लेना है बहुत जल्दी नामंकन से पहले पहले आपको सुचना मिल जाएगी क्या महिलाओं की भागेदारी देखी को पर ध्यान दिया जारा है का यूपी में हम सब को जो आपने एक सो पिचान में प्रतियासियों की सूची के इंद्री चुनाव समीती ने जारी की है उसमें समाज के सब बर्गों को प्रतिया गया है बहने भी हैं पिछडे भी हैं अनुसुचित जाती के लोग भी हैं ट्राइबल भी हैं समाज के सब बर्गों को और हमारा जो जीतने का फार्मूला है उस फार्मूली को भी पार्टी ने निश्चित रूप से सम्मुक रखा हुगा आसन सोल से एक टिकट दिया गया था पवन सिंगापुर जो भोजपुरी जो प्राकार है उन्होंने उसको टिकट को नमस्का कर दिया है वापिस कर दिया है मुझे इसकी जानकारी नहीं है मेरे राज्ये से संबंदित विसे भी नहीं है और जो उन्होंने किस प्रकार से किन परिपेक्ष में ये बात कही है अपने वो पस्ष्वी बंगाल की इस्थानी है हमारी पार्टी की इकाई है वो उस पर कुछ बेहतर से बता सकती है